के गाइज वेलकम बैक तो चैनल देश समीर और वाचिंग एमेस की व्लोग हम लोग के इब्राहिम गोट फार्म पर एक और अंडूल बक्रों का नया लॉट आया हुआ है हमारे साथ है अश्वी भाई अभी लोगभग इसमें कुछ बीस एक बक्रे है पुरे लॉट में यह व हम लोग बात करेंगे एश्वी भाई से और कैसे बक्रों को हो सकता यूकियों को भार जो ही बारिश हो रही है ःूनज सब कोटा है क्या तीन महलों आहिए Inform और कि एसमें अनदाजा शू抵ा से geography लगाए है अन्दाज करा dus love is यह बाद वालवा वह वह बैसी है मालवा है नगा वह बैसी है अपन क्या करते हैं एक दो दो बकर एक निकाल के अपन लोगों को अंदाज है कि सबसे दिखा देते हैं तो अभी हम लोग आप लोगों को चार-चार बकरे करके पूरे 20 बकरों का लॉट डिकाने वाले वीडियो को एंड तक देखिएगा बीच में से स्किप मत करना ने तो आप लोग से हो सकता है कोई चीज मिल सो जाए ठीक है तो देखे अभी दो बकरे भार आ चुके थोड़ी ह ही आरिश है तो ये बकरों को जल्धी से जल्धी ही दिखा कर वापस अंदर ले जाए थे तो ये दो बकरे है अब ही और दो बकरे उन पर रहे अंदर से चार बकरे से अग़ को मैं निकाले जाएंगverbs से है Ee मैं चत्री लेके खड़ा हूँ थोड़ा सा नहीं है वो जाड़ के लिए चलो ना पानी नहीं रेंगा इत्ता इस तीसरा बक्रा है तोटल तीन बक्रा है यह अश्पी बाई आप इसकी डिटेल शुरू करें ना माशाला बहुत बढ़िया शत्र किलो वजन बदाया अपने आपकि किया अच्छा चार दात पर है चार ठीक है और यह ब्लैक अन वाइड वाला जो है यह बड़ा वाले वाले वजन ए सिक्स्टी सेवन केजी माशाला और यह डात इसने आभी आट लगा है आट दात कर लिया है बक्रा कौन सा यह कोटा है मालवा इसके शिक्य थोड़ा अलग दिख रहे दे वह साब से मैं पूचा थोड़ा कोटा मालवा में है यह हो सकता है वह वाइट प्यूर मालवा है यह वाइट वाइट पर रही है तो यह तो यह तोटल चार बक्रे इनका प्राइस हम लोग कैसा कॉल पर बताएंगे या इसके अपने बास इसमें शोलह हजार से लेके तो पाइटीस हजार तक का बक्राइब आप शुला हज़ार से टाटिंग है यह अब हाँ यह सब अभी फंस चार बक्रों का लोट अपने निकाला इसमें बड़े बक्रे अभी आगे और भी सबसे यह बख्राइए यही बख्राय यह लॉट का घीक है तो अभी आगे और भी बक्रे तो नहीं देखने लायक इसके सब बड़े बड़े बखर यह चार बखर तो इसमें बड़े थे अभी इसके बाद जो सोलह हजार रुपए उसका वो जो है वो अलग है तो वीडियो आप लोग पूरा देखिएगा काफी बड़ा वीडियो जाने वाला है लेकिन इसी के अंदर सारी डीटेल हम लोग शेयर कर अब कर दो आया यह माल अपने पास बार कल आया ना पूरा खुड हुड़ा अब दाथ पर अग्दम फ्रेश अर्याल्ट पालने वाली चीजे यह बहुत अच्छी चीज़ है और बहुत इसा लगता आदा है नजाकत वाला बकरा अधह है बहुत अच्छी चीज है इस खुर कब अच्छे बखरे माशनला खूर भी इसके वाइट है कली आये हैं बखरे तो मेरे कहल से बखरे थोड़े प्लस माइनस भी हो सकते हैं ना तो भी जो अपन वजन जो बता रहे वो अभी वजन लाइव वजन सही सही हम तो अंदर से जब आम लोग ला रहे तो वजन करके वह इसका क्या वजन बदा अपने 50,49 कि अभी आया है तो दो दिन बाद इंशाओला इसका पेड अंदर भी बखर होगा और कली आया मतलब है ना महाने तुप मालम है बखर को बारी को बारी की एक चुछ अगा बगर बगर है यह दात पर इसका 68 के वाधन है 68 शे दात पर माशाला बहुत अच्छी बनावट के सिक्के मजबूस सिक्के माशाला एक बढ़िया है और कौन सा है इसके बाद यह ब्लेकन वट इसका भी आदा फे गुलाबी है यह अच्छी चीज़ है यह अगर कोई रखे एक साल पल्टी पर तो बहुत अच्छी बन जाई बहुत अच्छी चीज़ है माशाला खुबसूरत है माशाला यह च्छी दात पर है यह दो दात पर है कितना वज़न है इसका 48 के जी है यह सब वज़न जो है बकरों ने तोड़ा हुआ है ना सब के पेट खाली है और बकरे अभी सफर के अच्छा पती डाले हुए है अभी बकरे की बारी यह अच्छा बकरा है माशाला तरह इसका 52 केजी पर है चोटा दात इसने लगाया है कोटा ब्रीट और इसमें बैता दू यह 16,000 रुपे से स्टार्टिंग अइमर्पी थरीफाइट आउजन तक शोला से पैतीस हजार रुपे तक यह बकरे जो हम लोग पुर स्क्रीन शॉट लेते रहे बकरों का विडियो नहीं दे पाएंगे 20 बकरे टोटल नहीं दे पाएंगे आप लोग स्क्रीन शेयर करोगे तो आप लोगो प्रॉपर डिटेल बता दी जाएगी अभी दूसरा लोट आना शुरू हो गया तोटल 8 बकरे हो गया अभी 12 बकरे हम और दिखाएंगे वीडियो का आप लोग एंड तक देखिएगा ठीक है यह बहुत प्यारी चीज़ है दो दाथ पर कुटा है लिगे मुंडा कोटा है कोटा है मुंडे में अर्वा हाँ हाँ है कलर भी अच्छा है इसका मार्शनलोह 42 kg बहुत बढ़िया किते दो दाथ अच दो दाथ पर है माशालला बहुत अच्छा बखर है कुपसूरत है और ज्यादा चिलम-चिली वाला भी नहीं है एक दम शांत स्वाओ का कोटा है लेकिन यह मुंडे में कोटा है दो दाथ पर बढ़े बढ़े बखरे बहुत ज्यादा खुकार अंदर तुमारे पास ठीक है तो यह एक बख्रा और है अभी और तीन बख्रे आएंगे टोटल अपने नौ अभी इसके बाद 12 बख्रे हो जाएंगे और उसके बाद 8 बख्रे बाकी रहेंगे तो वीडियो आप लोग पूरा एंड तक देखिएगा ठीक है तो यह देखें दो बख्रे और इन्होंने निका कोंसा कौंसा है यह मालुआ यह मालुआ ना माशा अल्ड़ दो दाथ 38 वजन है माशाएलला और यह दोनो इसका 54 वजन देखिए अच्छा बश्चा माशा अल्ड़ कुप्सूरत है इसका बहुत अच्छा है बहुत अच्छे 54 वजन है आप लोग इसक्रीन शॉट लेते रहें जिन किसी को जो भी बखरा पसंद आता हो इसक्रीन शॉट ले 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 जोड़ारे कमर्ण भी बहुत अच्छा है यह सिक्क्य और बढ़ेंगे ने गुमेंगे ना गोल होएंगे अग्दम माशा आल्ला बहुत अच्छे दो दाट और 50 44 केजी दो दाट पर रहें बखरा माशा आल्ला गाईस बार बार मैं हर बार बोल रहा हूं आप लोग इसक्रीन शॉट ले अश्वी भै का नंबर में स्क्रीन के ओपर दूँगा आप लोग इनसे डारेक्ली शेर करना यह सारी डीटेल्स वो अच्छी है इसका भी स्क्रीन शॉट आप ले ले 47 केजी माशा आल्ला तो यह बढ़िया बखरे थारे और भी बखरे अभी बाकी है वीडियो आप लोग जो है वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा इब्राइम गोट फार्म कल्यान रिती बंदर में हैं हम लोग माशा आ बखरे जो है वो शुरू हो रहे है और 35,000 पे एंड है 16,000 से 35,000 तक के बखरे अभी हम लोग जो लॉट कवर कर रहे हैं इसमें अंदर इसके अंदर है ठीक है तो यह देखे मालवा माशा लगा है 44 केजी चार दाद लगा रहा है इसके सिक्के ना इसकी खासियत है यूनिट इसके सिक्के के अंदर मतला बहुत बहुत बढ़िया सिक्के है माशा लगा है पानी है जमीन गिल्ली है यह जामीन को रोकता हूं आप लोग स्क्रीन शॉट ले अच्पीबाई से शेयर करें बाकी की डीटेल बगेरा प्राइस बगेर आपको कॉल पर बता देंगे वो भैत को माशा लाूप क्या बात है और यह दूनों दो दो दात पर है ना यह चार दात है और यह वाला दो दात पर है माशा आल्ला aixíन किलों बात माल्वा अभी आलशा बहुत जो तीन बगर देख नजा के रख लिए पस्ध किलो का है ked ताछ 10 किलो का सामने है तीनों यह मालवा में है ठीक है यह 40 किलो है दो दाट इसक्रिंशॉट आप लेते रहें मैं हर बार आपको हर बकरे के उपर बोड़ा है करूली कोटा उसके कानों का कलर बहुत यूनिक आया है माशाला बहुत बढ़िया कित्ता 37 दो दाट बहुत बढ़िया तो यह और और ले हुआ अभी तीन बकरे बाकी है वह भी आपको दिखाएंगे ठीक है तो यह देखे आप 17 लोगो ने आपको भाहत का यहां पर अच्छे 22 बंकरे पुरे ले काटा घ्या अपर बना रह रहे है पूर लगाया जै सब्सक्राने argument W Scottish he 않고 weak unta law olhosgate ढॉर है किते ढात पूर कर लिया के डात पूरे फरी असरी का देखे глазिके मॉन होगया और टैकेक भ मी दात पूर हो गया इसका चैस का शीना देखेख़त इसके सब्सक्राने जैसा पूर बितकर बड़ाबर और कली आये ट्रांस्पोर्ट में तो ट्रांस्पोर्ट बें नहां लेगा तो वख्रा की वात ही अलगे माश्यल्ला अभी सब्का चालू हो गया चिल्लाम चिल्ली यहां पर वजन काटा नहीं है ब्लाक कलर में और गुमाओदार सिक्के वाला बख्रा कोटा है पचास के उपर ही बता रहे हो ना 55-58 केजी होगा इसका किते दात पर रही है दो दो दात पर है यह अच्छी चीज या बहुत गरबहा है आप देख सकते हो बखरे की शर्कत कि चिल्लम चिल्ली ओप मत अधर को सब्सक्राइब फुलपायर है यह वो प्रस्की यह बहुँआ है जारो पाहर चारो पाहर पाहर रुपने को तयार नहीं हो अच्छा चारो पैर में उत्ते उत्ते तुकड़े पे वाइट आया है और मुह पे आया खाली इसके जाब आते है अचिल जाता है यार यार बहुत अच्छे एक वाइट में है अश्पी भाइस का नाम बुल बता रहे है बुल बहुत अग्रेशिव हाँ यार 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 एक जाता है यह कोटा है मालवाय कोटा है इसके सिक्खे बहुत अच्छे में ही जाता है कितना वजन होगा इसका अंदाज है 60 प्लस होगा सही तो ये 20 बकरों के लॉटका ये आखरी बकरा है एनक इसका भी स्क्रीन शॉट आप लोग ले ले और इन से शेयर करें भागी प्राइसींग वगेरा के में इन से डिसकार । ये इस